Hi friends, welcome back to my channel Everyday New. दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग RRB ALP CBT-1 के रिजल्ट के अपडेट के ऊपर। देखिए दोस्तों, जैसा कि आंसर की आ चुका है, OBJECTION रेज की प्रक्रिया अभी शुरू है। तो आइए बात करते हैं कि आखिर OBJECTION रेज हो जाने के बाद Final Answer key रेलवे कब तक जारी कर देती है सुधार करके, रिजल्ट और SCORE CARD आखिर कब तक संभावित यहाँ पे आ जाएंगे और CBT-2 एग्जाम कब से शुरू हो सकती है, कितना Time यहाँ पे CBT-2 के एग्जाम में लगभग यहाँ पे बचा है। तो आइए इन सब चीज़ों पे डिस्कशन करते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आप लोग Railway ALP CBT-2 की तैयारी कर रहे हो तो देखिए किरण पब्लिकेशन की basic science and engineering drawing का यहाँ पे बुक आता है, जो कि बिल्कुल एग्जाम के लेटेस्ट पैटर्न के आधारित पर है। यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सोल्व पेपर भी इसमें मिल जाते हैं और बुक स्टॉल पे ऑनलाइन माध्यम से भी अवेलेबल है। इतना ही नहीं, यहाँ पे मैथमेटिक्स के लिए ईयर वाइज और सेट वाइज इनका क्वेश्चन होता है, जो कि 2018 से 2023 तक जितने भी डिफरेंट एग्जाम में पूछा गया है सब कुछ आपको इस बुक में मिल जाएगा, जो कि डिफरेंट एग्जाम में हेल्पफुल साबित होगा। इसी तरह से रीजनिंग के लिए ये बुक कंसीडर कर सकते हो, जिसमें यहाँ पे 2018 से 23 तक जितने प्रश्न हैं सब कुछ आपको रीजनिंग के आए हुए सोल्व पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाते हैं। तो बुक स्टोर पे जाइए, देखिए, समझिए, अच्छी लगती है तो इन सारे बुक्स को चाहो तो कंसीडर कर सकते हो आगामी एग्जाम्स के लिए। दोस्तों जैसा कि RRB ALP के एग्जाम होते ही तुरंत ही आंसर की तो इन्होंने जारी कर दिया, OBJECTION रेज का भी प्रोसेस यहाँ पे चालू है। और अंतिम तिथि की बात कर लें तो 10/12/2024 यहाँ पे लास्ट डेट रखा गया है, OBJECTION रेज करने का Time भी दे दिया गया है। इसके बाद आप लोग चाह के भी OBJECTION रेज नहीं कर पाइएगा, लिंक डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो कुछ दिन और बचा है, आप लोग अपने अपने शिफ्ट का क्वेश्चन देखिए, जिसमें भी डाउट लग रहा है, बिल्कुल भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी आपके पास है या फिर काफी ज्यादा डाउट है तो ऐसे केस में OBJECTION रेज यहाँ पे कर सकते हो। हालांकि कुछ कैंडिडेट के कंप्लेन आ रहे थे कि सर यहाँ पे दिक्कत हो रही है, कई बार पेमेंट फेलुअर का भी इशू आ रहा है, तो मैं बोलूंगा कि थोड़ा सा आप लोग वेट करके कीजिएगा ट्राई, यहाँ पे हो जाएगा। कई सारे छात्र ने भेजा भी है मेरे पास कि सर मेरा यहाँ पे OBJECTION दो क्वेश्चन पे लगाया, मेरा हो भी गया है। तो इशू आ रही है कई सारे छात्र के साथ, लेकिन OBJECTION हो भी रहा है फ्रेंड्स। और फी पेमेंट बाकी सारा चीज़ है जो कि आपको पैसे देने होंगे तभी OBJECTION यहाँ पे एक्सेप्टेड माना जाएगा। अगर OBJECTION करके पैसे नहीं देते हो तो ऐसे केस में OBJECTION रिजेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है। ये नोटिस आपको सबको पता होगा, इस नोटिस में आंसर की के बारे में सारा कुछ बता दिया था, लास्ट तिथि बता दिया था। लेकिन दोस्तों इसमें बात करें कि OBJECTION रेज करने के अंतिम तिथि के बाद आखिर Final Answer key यहाँ पे कब तक आते हैं, Final Answer key कब तक आएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे OBJECTION का तिथि 10/12/2024 है। इसके बाद जितने भी OBJECTION जाएंगे रेलवे के पास, वो सारे ऑब्जेक्शंस का एक एक करके ये लोग निपटारा करेंगे। हर कैंडिडेट द्वारा भेजे गए ऑब्जेक्शंस को उनको वेरीफाई करना होगा, उसको जांच पड़ताल करना होगा। जो कैंडिडेट रेफरेंस दिए हैं उनकी भी जांच पड़ताल करनी होगी, क्योंकि हर एक OBJECTION पे कैंडिडेट के पचास रुपये यहाँ पे लगे हुए हैं, ठीक है। तो सारे ऑब्जेक्शंस को देखने में रेलवे का काफ़ी समय यहाँ पे चला जाता है और रिजल्ट प्रिपेयर का एक अहम हिस्सा आपका आंसर की का जो OBJECTION होता है वो होता है फ्रेंड्स, और सबसे ज़्यादा इसी में रेलवे का समय जाता है सारा OBJECTION को बिल्कुल अच्छे तरीके से वेरीफाई करने में, और तब जाकर के उसको किसको सही मानना है किसको गलत मानना है। एक भी कैंडिडेट के OBJECTION को ऐसा नहीं है कि वो लोग नहीं देखेंगे, सभी कैंडिडेट का देखा जाता है। तो सभी OBJECTION का निपटारा करने के बाद Final Answer key ये लोग यहाँ पे तैयार करते हैं। लेकिन क्या Final Answer key आती है क्या वेबसाइट पे अ, अ, सारा कुछ OBJECTION करने के बाद? तो इसका आंसर है नहीं। अभी दोस्तों आपकी Final Answer key नहीं आएगी, ये लोग सारा कुछ कंप्लीट कर लेंगे, Final Answer key प्रिपेयर भी कर लेंगे, लेकिन वेबसाइट पे दोबारा Final Answer key नहीं आएगी। ये रिजल्ट जब आता है दोस्तों, आपका ध्यान रहे, रिजल्ट जब आएगा उसी समय आपकी Final Answer key जारी होगी, प्लस SCORE CARD जारी होगा, प्लस यहाँ पे रिजल्ट आएगा, एक ही साथ वेबसाइट से देख सकते हो। तो बीच में कोई भी Final Answer key जैसा रेलवे के एग्जाम्स में नहीं होता है। अब बात करें रिजल्ट और SCORE CARD के बारे में, तो अभी तक देखिए ये जो OBJECTION रेज वाली थी इसमें रिजल्ट के बारे में कुछ रेलवे ने बोला नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड हम लोग बात करें तो देखिए रिजल्ट में दोस्तों अभी आपका यहाँ पे अच्छा खासा समय लगने जा रहा है। आंसर की बड़ा जल्दी दे दिए, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है कि रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ जाएगा, क्योंकि ये प्रक्रिया लंबी होती है। पहले तो सारे ऑब्जेक्शंस जो जाएंगे दस तारीख के बाद ही प्रोसेस वो लोग शुरू करेंगे OBJECTION को देखने का। इस समय तक तो समय ही है छात्र के पास OBJECTION करने का, इसके बाद ही जितना OBJECTION आता है वो चेक करेंगे थॉरोली हर कैंडिडेट के, उसमें अच्छा खासा समय रेलवे का चला जाएगा। इसके बाद Final Answer key उसके बेसिस पे तैयार करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आती है परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन की। टोटल पंद्रह शिफ्ट में पेपर हुआ है, ठीक है, तो हर शिफ्ट का परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन करने में समय जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन कर लेंगे तो उस पर नॉर्मलाइजेशन करेंगे पर शिफ्ट के अकॉर्डिंग कि कौन सी शिफ्ट टफ थी, कौन सी इजी, कौन सा मॉडरेट था, उसके बेसिस पे। फिर इतना करने के बाद अब एक एक शिफ्ट में दोस्तों कई सारे आरआरबी वाले बैठे हैं, तो उनको शॉर्टलिस्ट करेंगे अपने अपने आरआरबी के अंतर्गत, क्योंकि रिजल्ट तो आरआरबी वाइज आने वाली है। तो ये सारे प्रोसेस में प्लस यहाँ पे SCORE CARD छात्र का बनाना होता है, हर एक कैंडिडेट के पर्सनल SCORE CARD यहाँ पे बनते हैं, तो इसमें लंबा समय चला जाता है। और हमेशा से रेलवे का रिकॉर्ड रहा है, आंसर की अगर जल्दी भी देते हैं तब भी दोस्तों रिजल्ट आते आते तक करीब करीब यहाँ पे टू मंथ के आसपास का समय यहाँ पे रेलवे वाले लगा ही देते हैं। कुछ प्रीवियस रिकॉर्ड की बात करें तो 2019 में जो एनटीपीसी का पेपर हुआ था इसमें भी आंसर की जल्द ही दे दिए थे फ्रेंड्स, पाँच दिन के अंदर अंदर आंसर की दे दिए थे CBT-2 वाला। लेकिन जब रिजल्ट की बारी आई तो रिजल्ट में यहाँ पे करीब करीब टू मंथ के आसपास का समय ये लोग लगा दिए थे। वही 2019 वाली यहाँ पे ग्रुप डी भर्ती की बात करें तो ग्रुप डी वाली भी आंसर की दो दिन में यहाँ पे जारी कर दिए थे, लेकिन जब रिजल्ट की बारी आई तो रिजल्ट दोस्तों यहाँ पे सिक्सटी सेवन डेज लगा दिया था, यानी करीब करीब टू मंथ से भी ऊपर यहाँ पे लगा दिया था। तो ये रिकॉर्ड रहा है, आंसर की जल्दी देते हैं लेकिन रिजल्ट के प्रोसेस में यहाँ पे समय लग ही जाता है। तो बात करें कि आखिर AAP एएलपी वाली रिजल्ट है जो कि यहाँ पे कब तक आ सकती है संभावित सीबीटी वन वाली। तो देखिए फ्रेंड्स, इस बार काफ़ी कम शिफ्ट में पेपर इन्होंने कंडक्ट कराया है, ये तो मानने वाली बात है। सिर्फ पाँच दिन में पंद्रह ही शिफ्ट में पेपर इन्होंने कंडक्ट करा लिया। प्लस जो ऑब्जेक्शंस जा रहे हैं कैंडिडेट के, वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन गलत नहीं है, कम शिफ्ट में पेपर हुआ है इसीलिए ऑब्जेक्शंस भी ज़्यादा नहीं जा रहे हैं। पहले जो 2019 वाला एनटीपीसी की बात करें, 133 शिफ्ट में पेपर हुआ था दोस्तों। और ग्रुप डी की बात करें, ग्रुप डी की 99 शिफ्ट में पेपर हुआ था और ये आपका एएलपी का अभी सिर्फ 15 शिफ्ट में। अब 133 शिफ्ट में कितने OBJECTION यहाँ पे रेलवे के पास गए होंगे, 99 शिफ्ट में कितने ऑब्जेक्शंस रेलवे के पास गए होंगे, क्योंकि हर आंसर की में, हर शिफ्ट के आंसर की में कुछ ना कुछ गलतियां होती है, दो चार क्वेश्चन का तो गड़बड़ी इधर से उधर हो ही जाता है। ऐसे केस में बहुत समय लगता है प्रोसेस करने में। यहाँ तो सिर्फ पंद्रह शिफ्ट में है, ऑब्जेक्शंस भी कम गए हैं और प्लस ज़्यादा गलत भी नहीं है। मुश्किल से दोस्तों मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें बाईस या तेईस क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि बिल्कुल गलत है एग्जैक्ट, जिसमें कैंडिडेट को बोनस मार्क्स मिलेंगे या फिर कुछ क्वेश्चन को हटाएंगे एम्बिगस क्वेश्चन को बोलते हुए ऐसे रेलवे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा नहीं है पहले की तुलना में, एनटीपीसी और ग्रुप डी की तुलना करें तो इसमें कम है, काफ़ी कम इसके तुलना में जो है ऑब्जेक्शंस या फिर गलत questions. Plus annual exam calendar को भी बोल रहे हैं कि फॉलो करेंगे, उसके बेसिस पे 2025 में भी नई भर्ती आने वाली है। तो मेरे अकॉर्डिंग लगता है कि यहाँ पे समय तो लगेगा, ये सारा प्रोसेस में लगता है, लेकिन दोस्तों रिजल्ट आपका रिजल्ट मिड जनवरी से लेकर के एंड जनवरी तक पब्लिश होने के चांसेस मैक्सिमम है, यानी 15 जनवरी के बाद ही आपका रिजल्ट आएगा और लास्ट लास्ट जनवरी आते आते तक इस बीच में आपका रिजल्ट है जो कि सीबीटी वन वाला ये लोग जारी करवा देंगे। मैक्स टू मैक्स चांस यही दोस्तों आपका रिजल्ट आने का है, ठीक है। SCORE CARD की बात करें तो जब रिजल्ट आती है उसी के साथ ही उसी दिन शाम शाम तक या फिर दूसरे दिन तक यहाँ पे SCORE CARD सारे कैंडिडेट का जारी हो जाता है, लिंक आ जाएगा, उससे आप लोग लॉगिन करके देख सकते हो अपना SCORE CARD कि कितना नॉर्मलाइजेशन में बढ़ा, कितने मार्क्स आए, रॉ मार्क्स कितने थे। और बात करें Final Answer key तो इसी दिन जब लिंक आता है SCORE CARD का, इसी दिन आप लोग लॉगिन करके अपना Final Answer key को भी देख सकते हो। अब बात कर ले कि आखिरकार CBT-2 के पेपर कब तक हो सकते हैं और आखिर कितना समय यहाँ पे मिलेगा CBT-2 के लिए। तो देखिए दोस्तों, मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे फरवरी माह में आपका CBT-2 का एग्जाम है जो कि कंडक्ट हो सकता है, ये ज़्यादातर चांसेस यहाँ पे लग रहे हैं। हालांकि जो रेलवे ने एएलपी का टाइमलाइन दिया था उसको भी एक बार हम लोग देखें तो ये रही वो टाइमलाइन जो कि एएलपी का जब नोटिस आया था उसी समय दोस्तों जब फॉर्म भरा रहा था उसी समय लोग जारी कर दिए थे और इसमें टाइमलाइन में कुछ इस प्रकार दे रखा था। हालांकि ये तो कैलेंडर पूरी तरह से फेल हो गया था, लेकिन कुछ चीज़ों आंकड़े देखें तो बोला गया था सीबीटी वन कि जून से अगस्त के बीच में कंडक्ट करेंगे और CBT-2 के बारे में यहाँ पे दोस्तों बोला था कि सितंबर माह में कंडक्ट करेंगे, ठीक है। अब कुछ कैंडिडेट के क्वेरीज रहेंगे कि सर यहाँ तो अगस्त में बोला गया था कि सीबीटी वन ले लेंगे और इसके बाद तुरंत ही बोले थे कि सितंबर में ले लेंगे, तो एक महीने के आसपास तो रिजल्ट आने की बात कही जा रही थी और CBT-2 कंडक्ट कराने की, लेकिन फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। यहाँ पे उस समय बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट छात्र कर रहे थे, तो उससे बचने के लिए एक दोस्तों टेंटेटिव एग्जाम कैलेंडर ये लोग जारी कर दिए थे। हालांकि मुझे पता था कि इसको फॉलो नहीं करेंगे, क्योंकि जब एग्जाम टेंडर ही फाइनल नहीं होगा तो कैसे यहाँ पे इसको ले सकते हैं पेपर। और देखा कितना डिले करते करते अब जा करके यहाँ पे नवंबर दिसंबर में तो पेपर कंडक्ट कराए हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, जून से अगस्त के बीच में बोला गया था एक्सपेक्टेड, पाँच ही दिन में दोस्तों पेपर कंडक्ट करा लिया, करा लिए इस बार रेलवे ने, जो कि बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था रेलवे से। तो हो सकता है कि जून में पेपर होता या फिर जुलाई में पेपर होता और उसके बाद दोस्तों प्रोसेसिंग में समय लगता तो दो महीने के आसपास के बाद आपका रिजल्ट आता और तब इसके बेसिस पे सितंबर में पेपर होते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता रेलवे में कि अगस्त में पेपर कराते हैं और एक महीना के अंदर अंदर रिजल्ट देकर के सी बी टू भी जा, सी बी टू का डेट भी आ गया और कंडक्ट करा लें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो ये मत समझिए कि अगस्त में सी बी टी वन होता तो सितंबर में सी बी टू हो जाता, ये पॉसिबल ही नहीं है फ्रेंड्स। बीच में करीब करीब मेरे अकॉर्डिंग दो महीना या फिर उससे ज़्यादा का समय यहाँ पे लग ही जाता है दोस्तों सी बी टी टू का सारा कुछ सिटी इंटीमेशन आने में या फिर सी बी टी टू कराने में। आप लोग टी सी एस का और भी पैटर्न देखिएगा, एस एस सी के भी तो करीब पाँच से छः पेपर कराती है टी सी एस, उसमें भी देखिए आंसर की बहुत जल्दी देंगे लेकिन रिजल्ट देंगे दो महीने पे, साठ दिन बाद, 65 डेज बाद, 67 डेज बाद, 70 डेज बाद। रेलवे का भी यही दोस्तों रहा है रिकॉर्ड। तो मुझे लगता है कि बस यही दो महीने का समय आपको सी बी टी टू के लिए मिलेगा, दो महीना या फिर उससे थोड़ा सा ज़्यादा। इसको यहाँ से भी समझ सकते हो कि जैसे सितंबर में सी बी टू कंडक्ट कराएंगे तो एप्टीट्यूड टेस्ट, साइको टेस्ट के लिए क्या बोले थे कि नवंबर में कराएंगे, तो क्यों नहीं इसको अक्टूबर में बोल दिया गया था, एक महीना के अंदर ही ले लेते, पॉसिबल ही नहीं है। सी बी टू अगर सितंबर में लेने की बात कही जा रही थी तो ऐसे केस में आंसर की और सारा कुछ OBJECTION रेज और प्लस दोस्तों रिजल्ट आते आते ही दो महीने का आसपास समय लग ही जाता, ठीक है, तब जाके नवंबर में साइको टेस्ट ये लोग कंडक्ट कराते हैं। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे समय लग जाता है। तो अगर रेलवे वाले तेजी दिखाएं और सब कुछ सही से चला तो फ्रेंड्स आपका सी बी टी टू का जो पेपर है वो फरवरी माह में ये लोग कंडक्ट करा सकते हैं, संभावित तो यही है। और चूंकि दोस्तों यहाँ पे एक से दो दिन के अंदर अंदर ही यहाँ पे पूरा का पूरा पेपर ये लोग कंडक्ट करा लेंगे, क्योंकि सिर्फ दो लाख इक्यासी हजार के आसपास ही तो कैंडिडेट बचेंगे सी बी टी टू के लिए। और एक दिन में दोस्तों रेलवे की कैपेसिटी होती है करीब करीब साढ़े तीन से चार लाख लोगों का पेपर कंडक्ट कराने का, तो एक दिन में ही मुझे लगता है कि तीन शिफ्ट में भी लेंगे तो पूरा का पूरा पेपर यहाँ पे कंप्लीट करा देंगे। तो किसी का अलग अलग पेपर भी चल रहा होगा फरवरी माह में टीसीएस का, तब भी कोई बहुत बड़ा इशू नहीं होता है, एक दिन में जब यहाँ पे करा लेंगे तो कोई किसी को दिक्कत ही नहीं होगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोग सी बी टी टू की तैयारी में यहाँ पे लग जाइए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस बहुत वास्ट है सी बी टी टू का, और दो महीने या फिर ढाई महीने जो मिलेंगे वो दोस्तों बहुत ज़्यादा एनफ नहीं है आपके लिए। तो हर एक दिन आपके लिए जो गुजरेगा वो दोस्तों एक तरह से जो है सिलेबस पे बर्डन ही डालेगा, इसलिए इसके अकॉर्डिंग आप लोग अपना प्रिपरेशन बिल्कुल भी सीरियसली चालू ही रखिएगा। बाकी जैसे जैसे अपडेट कोई भी नोटिस को इन्फॉर्मेशन आती है सबसे पहले अपडेट कर दूंगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा रेलवे भर्ती की अपडेट के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।